दोस्तों, आज हम इस Bluetooth Speaker को रिपेयर करेंगे। इसमें जैक का इशू आ रहा है, जैक टूट चुका है और साथ में इसके प्रिंट भी टूट चुके हैं। असल में हमारे पास दो रिपेयर होने के लिए आए हुए थे, एक में नॉर्मल ही प्रॉब्लम था, उसका सॉल्यूशन हो चुका है, बट इसमें प्रिंट टूटा है तो मैं इस चीज़ को कवर कर रहा हूँ यहाँ पर, क्योंकि ये थोड़ा सा हर किसी के साथ जब ये प्रॉब्लम आती है तो इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगती है। तो यहाँ पर आप पहले देख लीजिए, इसका प्रिंट टूटा है और यहाँ पर अब हमने करना क्या है। बहुत ही सिंपल तरीका है और बहुत ही सस्ता तरीका मैं कहूँगा इसे। इसको आप नॉर्मल कर सकते हैं, ठीक। अब सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं कि इसमें हम लगाएंगे एक्सटर्नल जैक। एक्सटर्नल जैक कहाँ पे लगना है, इसमें मैं थोड़ा सा है ना नाप जोख कर लूँ कि आखिर किस जगह पे ये प्रॉपरली फिक्स हो पाएगा। मुझे इस जगह पे थोड़ा सा सही लग रहा है कि हाँ इधर पे आ सकता है, क्योंकि इधर से थोड़ा सा नज़दीक रहेगा और यहाँ पर ज़्यादा वो कोई अदर इसमें पार्ट वगैरह नहीं लगेगा। तो फिर भी एक बार चेक करना ज़रूरी है, देख लेते हैं एक बार सही से। मेरे हिसाब से इस जगह पे बेटर लग पाएगा। चलिए अब यहाँ पर हम एक होल करेंगे सबसे पहले आयरन की हेल्प से। वैसे आयरन काफ़ी हीट होता है तो इससे जल्दी भी हो जाता है और सही भी रहता है मेरे हिसाब से। बाकी आपको जो सही लगे उससे कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैक का यही साइज़ है जो इसमें एक्सटर्नल जैक लगना है, तो फटाफट से हम इसको इधर पे फिक्स कर लेंगे इस तरीके से। थोड़ा सा प्रेस कर लें और ये फिक्स हो जाएगा। हालांकि अभी गर्म गर्म है तो बिल्कुल सही से लग जाएगा। तो इस तरीके से एक्सटर्नल जैक पाँच या दस रुपये का आ जाता है, फिक्स कर लो। और ये जैक कभी टूटता या फिर डैमेज नहीं होता है, इसकी एक खास बात है। तो इधर पे ये लग गया है। अब इसमें जो प्लस माइनस के पॉइंट है वो लग रहे हैं हमारे मेन पीसीबी पे, जहाँ पर वो टूटा हुआ उसी को फाइंड करके हमें लग रहे हैं। तो कहाँ पे लगने, क्या लगने हैं, ज़रा इसको भी मैं थोड़ा सा पहले इसको सही से फिट कर लूँ ताकि ये कहीं पे अड़े ना या फिर दिक्कत ना करे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए मैंने ये काम कर लिया है और यहाँ पर स्लीव वगैरह चढ़ाई है। अब यहाँ पर ये वायर थोड़ा सा छोटी थी तो तब मैं इसमें दूसरी बार और जोड़ूंगा, तब जाके पीसीबी तक पहुँच पाएगा। अब थोड़ा सा आपको ट्रैक करवाता हूँ। जब भी इसमें एक्सटर्नल जैक लगा रहे हैं उसके प्लस माइनस कहाँ पे देने हैं। जो प्लस वाला है ये देखिए यहाँ पे टूटा हुआ है और वो जा रहा है सीधे ये चार्जिंग आईसी के इस वाले लेग पर, ठीक है, ध्यान दो। और नेगेटिव वाला यहाँ पर ग्राउंड से या बॉडी से जुड़ा हुआ रहता है, समझ गए आप। नेगेटिव वाला हमेशा बॉडी पे या फिर आप कहीं पे भी जोड़ लो जहाँ पर आपको नेगेटिव मिल रहा है, और पॉजिटिव वाला इस आईसी के यहाँ पर जोड़ लो इस लेग पर, बस, समझ गए। तो यहाँ पर देखिए मैंने भली भांति इसको जोड़ लिया है। पॉजिटिव वाला यहाँ पर फोकस नहीं हो पा रहा सही से, चलिए आप दिखा दो। पॉजिटिव वाला इस आईसी के इस लेग से जुड़ा है और नेगेटिव वाला ग्राउंड यानी कि इधर की बॉडी से जुड़ा है, या बैटरी के नेगेटिव से भी जोड़ सकते हैं। अब यहाँ पर वायर थोड़ी सी लंबी करी थी तो मैं जैक के प्लस माइनस से बिल्कुल कलर कोड वाइज करा है। प्लस वाले में मैंने रेड कलर को और माइनस वाले में ब्लैक कलर को ऐड करा है। तो यहाँ पर वायर थोड़ी सी लंबी करी है ताकि ये ज़्यादा दिक्कत ना करे। तो इधर देखिए स्लीव वगैरह चढ़ा के बिल्कुल फिक्स करा है।
और वैसे हम दूसरी वायर को भी जोड़ेंगे इस तरीके से। वैसे मैं वीडियो को ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर रहा हूँ, छोटी सी वीडियो है, देख लो, काफ़ी लोगों को हेल्प मिल सकती है इस वीडियो से, ताकि उनका जो ब्लूटूथ है वो फेंके ना। भाई फेंकने से क्या होगा, आप घर पे भी इसको ठीक कर सकते हो बिल्कुल इस तरीके से। जुगाड़ तरीका रहेगा, बिल्कुल जुगाड़ ही कहेंगे इसको, क्योंकि भाई जैक टूट गया तो एक्सटर्नल जैक लगाना भी एक जुगाड़ ही रहेगा। अब यहाँ पर देखिए मैंने चार्जर को इसके साथ फिट करा और यहाँ पर देखिए रेड कलर की लाइट जल रही है, यानी कि ये सक्सेसफुली अब काम करेगा। ठीक है, तो पूरा प्रैक्टिकल हो चुका है, सक्सेसफुली वर्किंग। अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो फिर हम इसको सॉल्व कर लेंगे, इसलिए हमने पहले ही चेक करा, अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अब यहाँ पर कनेक्टर का बड़ा ध्यान रखना है। कनेक्टर में क्या है, तीन कनेक्टर है, एक एलईडी का कनेक्टर है, इसके पीछे एलईडी लिखा हुआ है। काफ़ी लोग उसको डुअल चैनल स्पीकर समझेंगे, बट एक ही चैनल है, तो एलईडी स्पीकर और बैटरी। तो ध्यान से जो एलईडी का है एलईडी पे, स्पीकर का स्पीकर पे और बैटरी का बैटरी पे कनेक्ट कीजिएगा। बैटरी का रेड कलर का होता है कनेक्टर, तो ध्यान से इसमें बैटरी में ही कनेक्ट करना है। तो फाइनली इसमें सारे कनेक्टर लगभग लग ही चुके हैं। तो फाइनली इसको मैं लगा के और आपको एक बार सही से बता देता हूँ, पैक करने का पूरा आइडिया दे देता हूँ। यहाँ पर खांच रहेगा, इसमें इस तरीके से खांच में इसको फंसाना रहेगा और यहाँ पर इन वायर को थोड़ा सा फोल्ड करना रहेगा बिल्कुल इस तरीके से। ये फोल्ड हो गया और ये जो बटन है यहाँ पर प्लस माइनस पावर मोड जो भी है, जहाँ पर भी है, सही से इसको फिक्स कर लो जैसे आपने खोला था। अब यहाँ पर भी इसको इस तरीके से फिक्स करना है। तो इस तरीके से फिक्स करने के बाद ऊपर से इसको कवर कर लेना है। नीचे देखना है वायर ना लगे, इस बात का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ये फिक्स हो चुका है, बार बार निकल जा रहा है क्योंकि भाई है ही कुछ इस तरीके का कि एक साइड से दबाओ दूसरी साइड से निकल जा रहा है। इसको थोड़ा सा ध्यान से करना रहेगा। मुझे ट्रूली बताऊँ, इसको पाँच छः मिनट एक्स्ट्रा देने पड़े पैक करने के लिए। वीडियो पे ना कुछ कुछ पार्ट कट करना पड़ा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है, काफ़ी लोग इरिटेट हो जाते हैं कि पार्ट को बार बार दिखाओ। तो अभी एक बार चलो आपको चेक करके दिखा चाहूँगा इस तरीके से। और यहाँ पर देखिए रेड कलर की लाइट जल रही है, इसका मतलब सक्सेसफुली ये चार्ज हो रहा है, है ना, बिल्कुल परफेक्टली। अब ये काम भी करेगा परफेक्टली। देखिए तो ये जुगाड़ कैसा लगा कमेंट करके बताना, वीडियो को एक लाइक और प्यारा सा कमेंट अवश्य करना। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, टेक केयर।